हेलो एवरीवन, क्या हाल है? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसे कि आपने मुझे पिछली वीडियो में इतना प्यार दिया तो उसके लिए thank you. और ये जो वीडियो है हमारा वो है हमारा सैमसंग के कस्टमाइजेशन के ऊपर, टिप्स एंड ट्रिक्स के ऊपर, जो कि आपने पूरे ध्यान से यहाँ पे देखने हैं, ठीक है। तो बहुत ही अमेजिंग आज का फीचर यहाँ पे होने वाला है। और ये जो है सैमसंग के नए पुराने डिवाइस सभी में ये फीचर देखने को मिलेंगे, चाहे आपका 4.1 हो, चाहे 5.1 हो, चाहे 3. जो भी वर्जन का आप डिवाइस यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, सभी में ये फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो आज आपने मेरा पूरा वीडियो यहाँ पे ध्यान से देखना है और आज बहुत ज़्यादा मज़ा भी आने वाला है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहली कस्टमाइजेशन क्या है, वो है हमारी होम स्क्रीन की। जैसे कि आपको ये सर्च बार देखने को मिल जाती है, अगर आप सर्च बार यहाँ पे रखते हैं ना, गूगल सर्च बार, तो इसकी कस्टमाइजेशन है वो क्या है मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सर्च बार तो दिख रही है ना, लेकिन आपने यहाँ पे जी वाला ऑप्शन दिखना है, यहाँ पे जी वाला ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक कर दिया, फिर आपको इस तरह का पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, ऊपर आपका प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है ना, प्रोफाइल वाले ऑप्शन में यहाँ पे क्लिक करना है। कर दिया, उसके बाद नीचे आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेटिंग वाले ऑप्शन में हम चले गए। सेटिंग ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च विजिट का ऑप्शन देखने को मिलता है। सर्च विजिट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है आराम से, ठीक है। फिर कस्टमाइज विजिट का ऑप्शन आ रहा है, कस्टमाइज विजिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका विजिट यहाँ पे इस तरह आ जाएगा, नीचे कस्टमाइजेशन का ऑप्शन नीचे आ जाएगा। यहाँ पे जी वाले ऑप्शन में टाइप करेंगे तो आपका इस, इसका जो साइज़ है ना, इसको अलग कर सकते हैं। इसका साइज़ देखो गूगल पूरा आ गया, इस तरह करेंगे जी अकेला बच गया, गूगल पूरा आ गया, ठीक है। तो उस गूगल को पूरा भी रख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ से बैक करेंगे, ठीक है, यहाँ से बैक करते हैं। फिर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं यहाँ पे, तो इसका आप जो शेप है ना, आप इसकी शेप चेंज कर सकते हैं। शेप यहाँ पे इस तरह हो जाएगी, अगर इस तरह रखना चाहते हैं आप, जिस तरह रखना चाहते हैं। मान लो कि मैं इस तरह शेप जो है इसकी रखना चाहता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं बैक आता हूँ, ठीक है, शेप यहाँ पे चेंज हो चुकी है। फिर थर्ड वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद, ठीक है, यहाँ पे आपको क्या करना होगा ध्यान से देखना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करें, आपको जो ये ब्लैक कलर का हो जाएगा, क्लिक करेंगे, ठीक है, इसको दोबारा से क्लिक करेंगे, फिर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, ठीक है, थर्ड वाले ऑप्शन पे, तो इसका कलर और ज़्यादा चेंज कर सकते हैं आप, अपने पसंद का कलर यहाँ पे रख सकते हैं। रेड रखना है या फिर इस तरह रखना है, फीका गाढ़ा, अपने हिसाब से कलर आप एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ पे। तो मुझे कलर ये अच्छा नहीं लगा, ये वाला, ये वाला, चलो अपने हिसाब से आप कलर यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जो भी कलर आपने, जो आपका पसंद का कलर होगा आप यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है, समझ गए। उसको आप सेव कर देंगे यहाँ से, फिर ये सेव हो जाएगा। चलिए बैक आते हैं, तो मेरा यहाँ पे जैसे हो गूगल बार यहाँ पे कस्टमाइज़ हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये थी हमारी पहली ट्रिक। अब चलते हैं दूसरी ट्रिक की ओर। दूसरी ट्रिक बहुत ही कमाल की और मज़ेदार है, ठीक है। वो कहाँ पे है, अब आपने ध्यान से देखना है। जो नेक्स्ट सेटिंग है ना वो हमारी है सेटिंग के ऊपर जाएंगे। अब सेटिंग में जाने के बाद आपने क्या करना है, डिस्प्ले वाले ऑप्शन में यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर नीचे को स्क्रॉल करेंगे ना तो स्क्रॉल कर नेविगेशन बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मान लो कि हम स्वाइप वाला ऑप्शन यहाँ पे यूज़ करते हैं, स्वाइप वाला ऑप्शन यूज़ कर रहे हैं ना, तो उसके बाद क्या होता है कि हम नीचे को स्वाइप करेंगे ना, जैसे कि स्वाइप कर दिया तो आप आपका डिवाइस मतलब कि नेविगेशन बार तो चलेगी, अब अब आपका स्वाइप करेंगे तभी जो आपका डिवाइस यहाँ पे जो है काम करेगा। लेकिन नीचे जो आपका डंडा दिखाई दे रहा है ना, तो ये स्वाइप वाले ऑप्शन में शो होता है, लेकिन आप इसको रिमूव कर सकते हैं, बिल्कुल हाइड हो जाएगा ये। कैसे, अब मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे मैं आपको स्लाइड करूँगा, सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाऊँगा ना, ठीक है, अब नीचे आता है गेस्चर हिंट, ठीक है, देख सकते हो गेस्चर हिंट मैंने बंद किया, इसको ऑन किया तो यहाँ पे गेस्चर हिंट आ गया। लेकिन मैं इसका बंद करूँगा तो हमारा गेस्चर हिंट यहाँ पे गायब हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा गेस्चर हिंट यहाँ पे गायब हो गया और देखने में काफ़ी फ़ोन बिल्कुल ही साफ़ सुथरा लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि हाँ इसके तो नेविगेशन कीज़ है ही नहीं, इसको हम यूज़ कैसे करेंगे। तो इसको गेस्चर हिंट को आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग की ओर। दोस्तों जो आपको मैं लास्ट फीचर यहाँ पे दिखाने वाला हूँ ना, तो वो कैसे वर्क करता है, उसके लिए आपको नेविगेशन बार्स चाहिए, तो आपने उसे इनेबल कर देना है अगर नेविगेशन बार आप यूज़ करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाना होगा। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको डिस्प्ले का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। चले गए यहाँ पे, तो डिस्प्ले को नीचे स्लाइड करेंगे नीचे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो कौन सा, अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। उसके लिए नेविगेशन बार वाले ऑप्शन में जाना होगा, तो आपको ये नेविगेशन बार बटन वाला रखना होगा, आपको जो है स्वाइप वाला, वाला बंद करना पड़ेगा, ठीक है। फिर नीचे स्लाइड करेंगे, फिर लास्ट में आपको ऑप्शन मिलता है डिफ़ॉल्ट डिजिटल असिस्टेंट ऐप, यहाँ पे क्लिक करेंगे ना, जैसे कि यहाँ पे गूगल सर्च है, जैसे कि मैं यहाँ पे लॉन्ग होम की पे मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा ना, तो यहाँ पे मेरा गूगल ओपन हो जाएगा, ये बोलने के बोलने को कुछ बोलेगा, ठीक है। यहाँ पे लेकिन आप फाइंडर भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे करूँगा, लॉन्ग प्रेस करूँगा यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं कुछ टाइप करूँगा, कोई भी एप्लीकेशन सर्च करनी होगी तो यहाँ पे मैं सर्च ईजिली कर सकता हूँ। यहाँ पे बिक्सबी रखना चाहते हो तो बिक्सबी, अगर आप नन रखना चाहते हैं तो आप कुछ यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो कुछ भी यहाँ पे रिएक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे गूगल का मिलता है, फाइंडर का और बिक्सबी का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे इसे आप होम की की सेटिंग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ पे गूगल असिस्टेंट जो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इस तरह आप कुछ और भी यहाँ पे रख सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ सब कुछ यहाँ पे ऑटोमेटिकली टाइप हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, और ये सर्च कर लेता है, ठीक है, समझ गए। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिएगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।
ये रहे कुछ नतीजे।